तो है लो दोस्तों मैं ये जोएलरी बना रही हूं ये मिशिल पोकर क्ले है ये तो आपने दिखा और इसको मैंने दो पार्ट करने के लिए मैंने एक गोला बना लिया बना के उसको बीच से काटने से बिल्कुल इक्वेल दो पार्ट आ जाता है तो मुझे दो चाहरन बनाने इसलिए मैंने बीच से काटा था कि दोनों चरन इक्वेल हो एक थोड़ा छोटा होने से भी प्रॉब्लम नहीं है लेकिन मैंने पोशिश किया और ये मैं एक शिव का और एक कालीमा का चरन बनाना चाहती हूं तो कुछ सिंबॉलिक ज्वेलरी है और ये बहुत सुंदर आपको पता नहीं देखने में कैमरा में कैसा आरा होगा और ये नाखुन वाला पार्ट है वह मैंने एक पेन खाली पेन के उससे मैंने थोड़ा गोला करके अग कर दिया है और ये सामने से देखने से बिलकोल नाखुन लग रहा था तो आप बाद में देखिएगा आपको जाता चलेगा इसको शेप देने के लिए मैंने काफी बार ये टेलकम पाउडर से टाइम लगता है थोड़ा मतलब उंगली से टेलकम पाउडर को बार बार लगा लगा कर मैंने इसको प्लेन किया ये जो बढ़ खबर आ जाता है या कभी-कभी थोड़ा थोड़ा निशान जाता है क्रैक्स आजाते हैं वह कुछ नहीं आता अब अगर टेलकम पाउडर से करोगे तो बार बार पॉलिस करना पड़ता है कि जो ये काफी स्मूध बहुत सुंदर दोनों पाउव आये हैं इश्वर के चरण है थोड़ा जयतन से बनाना पड़ा और ये काफी सुंदर इलास्टिक अब देखिये छोटे-छोटे पाउड देखने में अच्छा लगता है तो ये मैंने एक जो मॉर्णिंग वाला जो मैसेज आता है उसी में मैंने मुझे देखा था उसी से मुझे आइडिया मिला तो मैंने सुचा एक मैं बना के देखूं कैसा लगता है फिर इसको मैंने काफी टाइम लगा मैंने थोड़ा चोटा करके दिखाया इतना बड़ा मैंने दिखाया नहीं लेकिन बस यही बनाने वाले पार्ट में अगर मेहनत कर लोगे तो पिर कलर पार्ट में कुछ है नहीं आप देखके आपको पता चल जाएगा ये बन जब तक ना मैंने काटा नहीं है कि आपको समझ में आ इसलिए अगर क्ले पार्ट आप मनलब बनाने में अगर मेहनत कर लोगे तो बाद में आपको बहुत कुछ नहीं करना पड़ता है फिर पटपट बन जाता है तो यह मैंने और मैं इसको मैंने कलर करी एक काली मा का और एक शिब जी क पॉर्ट शिम्बॉलिक बिंदी से जैसा मैंने उसमें देखता पोष्ट में मैंने सही किया यह देकिए आःओ सुपने के बाद बिलकुल सही लग रहा ने दोनों पांggi छोता छोता कूलो बोलते हैं मंग सुप जिसको यी वेल आती हूछ ूंट इसे मैंने पूरा सेट बनाया हुए दिखाने वाला उतना मुझे लगा नहीं थ्ट पिक्चर डाल दी है यह डेहby 그래도 Stück कूलो यह बहुत सुंदर है देखने में लग रहा है यह यहरिंग्स है यह मैं त्रेड बॉल्स में बनाए थी त्रेड बॉल नहीं यह अच्छली यह बीड्स है हाँ तो बीड्स से मैंने इसको डेकोरेट किया और यह कोडी पीछे को में जोएलरी जो कान में पहनने वाला जो यह भी एक सूप है और उसके पीछे मैंने थोड़ा से बैक्राउंड लगाया वह भी उसमें ज्यादा कुछ था नहीं मैंने इसलिए वह पिक्चर दे दिया आप देखकर समझ जाओंगे और यह इसका फुल लुक कैसा लग रहा है आप बताईए आप भी कोशिश करिए बहुत सुन्दर है मेरे ख्याल सही है आपको अच्छा लगेगा बनाने में भी अच्छा लगेगा और पहनने में भी काफी एलिगन्ट स्टाइलिस्ट बना है और आप देखिए मुझके तो काफी फ्रेशनेबल लग पहने के बाद पैसा लगेगा जो पहने के वो पता सकते हैं आप बताईए आपको कैसा लग रहा है मुझे बहुत सुन्दर लगा इसलिए मने आपके शाथ शेयर किया आप देखिए बनाईए पुशिश करिए एक नया चीज धन्यवाद